नमस्कार दोस्तों, स्टडी विथ rajesh Maurya के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। हमने आप सबको एक लेक्चर में वीडियो के माध्यम से horticulture का फंडामेंटल ऑफ horticulture, उसके बारे में हमने आप सबको वीडियो के माध्यम से फर्स्ट लेक्चर जो था horticulture की परिभाषा और उसको कुछ ब्रांचों के बारे में हमने आप सबको बताए थे। तो आज उसी के अंतर्गत हमारा ये दूसरा लेक्चर रहेगा जो हमारा पोमोलॉजी तक पिछले लेक्चर में हमने आप सबको बता दिया था डिफिनेशन ऑफ horticulture, horticulture की परिभाषा क्या होती है, फादर ऑफ horticulture और इसकी ब्रांचों के बारे में। तो पहला ब्रांच हमने बता दिया आप, तो आप सबको पोमोलॉजी। क्या बता दिया था? पोमोलॉजी ये किस भाषा का शब्द है और इसमें हम किसका अध्ययन करते हैं। तो आज उसी के अंतर्गत हमारा ये दूसरा लेक्चर रहेगा। तो जितने भी हमारे एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं वो सेमेस्टर में जो भी है या किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, जैसे अगर हो जाता है कि UPPCS की जो वैकेंसी आई Agrculture Superviser राजस्थान, तो अगर किसी भी चीज़ की अगर तैयारी कर रहे हैं तो हमारे इस वीडियो के माध्यम से वो अपनी तैयारी अच्छी कर सकते हैं। तो आप सबको हम हिंदी और इंग्लिश दोनों के माध्यम से, यानी दोनों लैंग्वेज के में आप सबको ये वीडियो उपलब्ध करा रहे हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबको ये बता दें कि आप जितने भी स्टूडेंट अगर पढ़ाई कर रहे हैं, एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं, किसी भी सेमेस्टर के हों, तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को आप जरूर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और ये ज़रूर बताइए कि आप सबको ये लेक्चर कैसा लग रहा है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमने पिछले लेक्चर में आप सबको बता दिए थे कि पोमोलॉजी तक हो गया था। अब दूसरा हमारा ब्रांच है ओलरीकल्चर। क्या हो जाएगा? ओलरीकल्चर। तो the term olericulture originated from Latin word, यानी ओलरीकल्चर जो होता है किस भाषा से इसकी उत्पत्ति हुई है या किस भाषा का शब्द है। तो ओलरीकल्चर हमारा किस भाषा का शब्द है? लैटिन वर्ड हो जाएगा। किसका? लैटिन वर्ड हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना, जितने भी कल्चर होते हैं वो अधिकतर किस के अंतर्गत आते हैं? लैटिन वर्ड के अंतर्गत आते हैं। और जितने भी लॉजी होते हैं वो अधिकतर हमारे ग्रीक भाषा के अंतर्गत आते हैं। तो ओलरीकल्चर किस भाषा का शब्द? हमारा लैटिन भाषा का शब्द। ओलरीज प्लस कल्चर, यानी पोट जो मटका या फील्ड में या जो झाड़ीदार पौधे जिनकी हम खेती करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? ओलरीकल्चर। अब देखते हैं, दस olericulture is the science of vegetable crops. Olericulture जो होता है सब्जी होता है, इज द साइंस ऑफ विज्ञान ऑफ वेजिटेबल क्रॉप्स, यानी सब्जी की फसलों का यह विज्ञान होता है। क्या होता है? सब्जी की फसलों का यह विज्ञान होता है। Olericulture refer to to cultivation of vegetable crops, यानी ओलरीकल्चर के यह उल्लेख करता है सब्जियों की खेती को उल्लेख करता है। किसका? ओलरीकल्चर मतलब एक ब्रांच जो ओलरीकल्चर इज रेफर मतलब उल्लेखित, उल्लेख करता है या उल्लेखित किया जाता है टू कल्टीवेशन ऑफ मतलब खेती को ऑफ वेजिटेबल क्रॉप्स, यानी जो फसलें, जो सब्जी वाले फसलें होती हैं वो हमारे किसके अंतर्गत उनका उल्लेख किया जाता है? ओलरीकल्चर। इसको हमने कई शब्द में आप सबको बताया। अब नीचे देखते हैं जैसे इसमें दिया है Study of vegetable cultivation is known as olericulture. यानी सब्जियों का अध्ययन हम किसमें करते हैं? तो ओलरी स्टडी ऑफ वेजिटेबल यानी सब्जियों की खेती के अध्ययन को हम क्या कहा जाता है? ओलरीकल्चर कहा जाता है। तो ये ध्यान रखना, ये हमारी दूसरी ब्रांच है। पहले हमने आप सबको बता दिया था पोमोलॉजी, स्टडी ऑफ फ्रूट जिसमें फलों का अध्ययन करते हैं उसे क्या कहा जाता है? पोमोलॉजी। और दूसरा हमारा हो जाए olericulture, study of vegetable is known as olericulture. सब्जियों की खेती के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? ओलरीकल्चर कहते हैं। अब उसके आगे हम देखते हैं तीसरा फ्लोरिकल्चर या लैंडस्केप गार्डनिंग। क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चर या लैंडस्केप गार्डनिंग, ये तीसरी ब्रांच हो जाएगी horticulture की। The term floriculture is derived from Latin word, यानी फ्लोरिकल्चर किस भाषा का शब्द है? तो ये भी हमारा लैटिन भाषा का शब्द है। Floriculture is the science of flower production. Floriculture जो होता है फूलों के उत्पादन का विज्ञान होता है, जिसमें हम फूलों का अध्ययन करते हैं या उसके अंदर जो खेती किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चर कहते हैं। तो the study of flower cultivation is known as floriculture, उसे हम क्या कहा जाता है? या फूलों के खेती के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो फ्लोरिकल्चर कहा जाता है। अब landscape gardening is the landscape gardening is the art of beautifying a piece of land. यानी लैंडस्केप गार्डनिंग जो होता है एक कला होता है, ब्यूटीफाइंग मतलब सुंदरता, ए पीस ऑफ लैंड, एक जमीन के टुकड़े के जो उसको हम सुंदरता के, यानी एक सुंदरता जो प्रदान किया जाता है वो किसके लैंडस्केप गार्डनिंग के अंतर्गत आता है। यूजिंग गार्डन ड्रेसिंग मेथड मतलब गार्डन जो हमारा गार्डन है बगीचा होता है उसको सुंदरता प्रदान करने की एक विधि होती है, एंड प्लांटिंग मटेरियल्स और प्लांटिंग मतलब उसको रोपाई करने की भी यह विधि होती है। तो लैंडस्केप गार्डनिंग जो होता है इसको हम आप सबको बता, लैंडस्केप गार्डनिंग जो होता है ये कोई भी जमीन का टुकड़ा होता है, जैसे हमारा पार्क होता है, क्या होता है? पार्क होता है, या घर के आसपास जो जमीनें पड़ी होती है उसको हम ब्यूटीफाई मतलब एक सुंदरता प्रदान करते हैं, पीस ऑफ लैंड मतलब एक जमीन के टुकड़े को सुंदरता प्रदान करते हैं, इसका प्रयोग किया जाता है। गार्डन ड्रेसिंग मेथड मतलब गार्डन को, गार्डन को सुंदरता प्रदान करने के लिए प्रयोग किया जाता है। एंड प्लांट मटेरियल्स क्या हो जाएगा? एंड प्लांट मटेरियल जो पौधे होते हैं उसको हम रोपाई करने का भी, तो ये सब किसके अंतर्गत आता है? यानी बगीचों में जितने भी क्रियाएं जो पौधे लगाते हैं, फ्लोरिकल्चर मतलब फूल वाले जो पौधे लगाते हैं, और उसको तो जो हम डिजाइनिंग देते हैं, क्या डिजाइनिंग और उसको जो शेप यानी साइज एंड शेप प्रदान किया जाता है किसी भी गार्डन को, वो सब हमारा किसके अंतर्गत आता है? लैंडस्केप गार्डनिंग के अंतर्गत आता है। तो ये हमारा floriculture, the study of flower is known as floriculture. और जो हमारे गार्डन होते हैं, ये पीस ऑफ लैंड मतलब एक जमीन का टुकड़ा होता है, उसको जो हम सुंदरता प्रदान करते हैं वो किसके अंतर्गत, बगीचे को सुंदरता प्रदान किया जाता है, तो वो किसके अंतर्गत, लैंडस्केप गार्डनिंग के अंतर्गत आता है। अब आगे हम देखते हैं प्लांटेशन क्रॉप्स। चौथी हमारी ब्रांच क्या होती है? Plantation crops.
Refers to cultivation of crops like, मतलब इन सभी की खेती का अध्ययन किया जाता है, रिफर उल्लेखित किया जाता है कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स, मतलब इन फसलों की खेती लाइक जैसे कोकोनट्स, नारियल, एरिका नट्स, सुपारी, रबड़, कॉफी एंड टी। तो इन सभी के अंतर्गत हम किसका अध्ययन करते हैं? प्लांटेशन क्रॉप्स का अध्ययन करते हैं। किसका अध्ययन करते हैं? प्लांटेशन क्रॉप्स का अध्ययन करते हैं। तो ये ध्यान रखना, प्लांटेशन क्रॉप्स में हमारी कौन कौन सी फसलें आती हैं। रेफर टू कल्टीवेशन ऑफ, इस सभी के अंतर्गत हम अध्ययन करते हैं क्रॉप्स लाइक जैसे कोकोनट, नारियल, एरिका नट, सुपारी, रबड़, कॉफी एंड टी। तो इन सभी के अंतर्गत हम जो खेती करते हैं वो सब किसके अंतर्गत है? प्लांटेशन क्रॉप्स के अंतर्गत आता। अब यहाँ पर दो एडिशनल चीजें आप सबको हम बता दें जो काफी महत्वपूर्ण पूछी जाती हैं। जैसे हमारा है कॉफी और टी, क्या हो जाएगा? कॉफी और टी। तो आप सबको एक ट्रिक के माध्यम से हम बता दे रहे हैं कि कॉफी सी के से याद रखना, सी के टी ए, सी के टी ए, सी मतलब कॉफी, के मतलब कर्नाटका। तो भारत में सबसे अधिक कॉफी का उत्पाद-, उत्पादन कहाँ पर होता? तो कर्नाटका में होता। उसके बाद टी ए, टी ए मतलब टी मतलब चाय, और चाय का सबसे ए मतलब असम, तो चाय का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ पर होता भारत में? असम में होता। तो ये ध्यान रखना, सी के टी ए, सी मतलब कॉफी, तो कॉफी का भारत में सबसे अधिक उत्पादन कर्नाटका में होता है। टी ए जो हमारी एक वैकेंसी आती है एग्रीकल्चर के लिए, तो टी ए, टी मतलब चाय का और ए मतलब असम, तो चाय का सबसे अधिक उत्पादन भारत में कहाँ पर होता है? असम में। तो ये दो क्वेश्चन आप सबको एडिशनल चीजें हैं जो हमने आप सबको बता दिया। अब आगे हम देखते हैं स्पाइसेस क्रॉप्स यानी मसाले वाली फसलें। क्या स्पाइसेस क्रॉप्स या मसाले वाली फसलें? Refers to cultivation of crop like, इसके अंतर्गत हम इनके खेती का जो खेती का तो उल्लेखित किया जाता है, जैसे कार्डामोन मतलब इलायची, पेपर्स मतलब मिर्च या ब्लैक पेपर काली मिर्च, एंड नटमेग मतलब जीरा या कोरिएंडर मतलब धनिया। ये सभी मसाले वाली फसलें, तो वो जितनी भी मसाले वाली फसलें होती है उसके अंतर्गत स्पाइसेस क्रॉप के अंतर्गत हम उन सभी का अध्ययन करते हैं। Refers to cultivation of crop, इन सब मतलब फ़सलों की खेती का अध्ययन किया जाता है। लाइक जैसे कार्डामोन, इलायची, ब्लैक पेपर या पेपर्स काली मिर्च हो जाएगा, उसके बाद नटमेग जीरा, और हमारे जितनी भी मसाले वाली फसलें आती हैं वो सब स्पाइसेस क्रॉप के अंतर्गत आती हैं। <clears throat> ये हमारा पांचवा। अब छह नंबर देखते हैं branch, medicinal and aromatic plants. तो medicinal and aromatic cultivation of medicinal and aromatic crops, इसके अंतर्गत हम मेडिसिनल एरोमेटिक फसलों का हम खेती करते हैं या उसके अंतर्गत हम जो भी खेती करते हैं उसका अध्ययन मेडिसिनल एंड एरोमेटिक प्लांट्स के अंतर्गत किया जाता है। तो मेडिसिनल जैसे हमारी जो फसलें दवाओं के रूप में प्रयोग, एरोमेटिक मतलब जो सुगंध या या एरोमेटिस्ट के लिए जो प्रयोग की, ये सब हमारे किसके मेडिसिनल एरोमेटिक क्रॉप्स के अंतर्गत आती हैं। अब सातवां हमारा आ जाता है पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी, ये महत्वपूर्ण है जो पूछा जाता है। अब पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी क्या होता है ये आप सबको हम बता दे रहे हैं कि पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी ये होता है कि फसल की कटाई के बाद, मतलब फसल की कटाई के बाद और मार्केट तक ले जाने के अंतर्गत जितनी भी हम प्रक्रिया कोई उत्पाद बनाने तक जो, जो भी प्रक्रिया आती है वो वो सब किसके अंतर्गत, पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आती है। अब जैसे, जैसे अगर हम किसी फसल की तोड़ाई कर रहे हैं तो उसमें तोड़ाई करेंगे, उसके बाद उसको हम तैयार करेंगे, धुलेंगे अच्छा, उसके बाद जो केमिकल उसमें लगाना हो वो लगाएंगे, उसके बाद उसको हम अच्छे से तैयार करेंगे और तैयार करके फिर उसको मार्केट में ले जाते हैं या किसी सब्जी मंडी या कोल्ड स्टोरेज में ले जाकर वहाँ पर हम इसको स्टोरेज करते हैं। तो इसके अंतर्गत मतलब सब्जी को, सब्जी या फसल को तोड़ने से लेकर स्टोरेज या मार्केट तक उपलब्ध कराने के अंतर्गत जितनी भी इन दोनों के बीच में जो भी क्रिया की जाती है वो सब किसके पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आती है। तो ये deals with post harvest handling की जाती है। पोस्ट हार्वेस्ट के अंतर्गत कौन कौन से हैंडलिंग की जाती है, ग्रेडिंग की जाएंगी, पैकेजिंग, उसके बाद पैक किया जाएगा, स्टोरेज किया जाता है, एंड वैल्यू एडिशन मतलब उसमें कोई भी चीज़ इंप्रूव किया जाता है, एंड मार्केटिंग, और उसको मार्केट में फिर लास्ट में ले जाता है। तो आप horticulture क्रॉप्स ये सब किसके अंतर्गत, horticulture क्रॉप्स के अंतर्गत की जाती है। तो वही हमने आप सबको बता दिया कि मतलब हैंडलिंग मतलब उसको तोड़ा जाएगा, ग्रेडिंग उसको उसको साफ सफाई किया जाएगा, पैकेजिंग पैक किया जाएगा, स्टोरेज भंडारण किया, वैल्यू एडिशन उसमें कुछ मतलब लगा के उसको मार्केट में ले जाएंगे। तो ये सभी के अंतर्गत जो क्रियाएं तो वो सब पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी और ये सभी horticulture क्रॉप्स के अंतर्गत आती है। पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आप सबको एक वीडियो के माध्यम से अच्छे से उपलब्ध कराएंगे, काफ़ी डीप पढ़ाया जाए, मतलब अच्छे से बताया जाए पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी क्या होता है उसके बारे में पूरा आप सबको हम डिटेल से बताएंगे। अब अगली ब्रांच हमारी आ जाती है प्लांट प्रोपोगेशन। क्या हो जाए प्लांट प्रोपोगेशन, तो deals with the propagation of plant, यानी इसके अंतर्गत जितने भी हम पौधों को प्रवर्धन या प्रोपोगेशन किया जाता है उसे हम प्लांट प्रोपोगेशन के अंतर्गत अध्ययन किया। अब जैसे प्लांट प्रोपोगेशन क्या होता है, जैसे किसी पौधे को हम लगाने के लिए, किसी नए पौधे को लगाने के लिए जो क्रियाएं की जाती है उस पौधे में, उसे हम क्या कहते हैं, प्लांट प्रोपोगेशन कहते हैं। अब प्लांट प्रोपोगेशन जैसे ये होता है कि जैसे मैंगो में, आम में प्रोपोगेशन किसके द्वारा करता है, बीनियर ग्राफ्टिंग, या जिससे बोला जाता है भेंट कलम। तो भेंट कलम क्या होता है, जैसे कलमी आम होता है उसको हम देसी आम उसको हम ऊपर से कलम करके उसमें एक नया पौधा जो मतलब काफ़ी उपज देता है उसकी हम ब्रांचें ला के लगा देते हैं, सेट कर देते हैं केमिकल द्वारा, उसके बाद वो पौधा ग्रो हो जाता है। तो वो क्या है, प्रोपोगेशन किया जाता है। जैसे पपीता में कोई नया पौधा लगा तो पपीता में प्रोपोगेशन सीड द्वारा करते हैं।
किसके द्वारा? सीड द्वारा करते हैं। तो पपीता एक ऐसा फल है जिसका वेजिटेटिव प्रोपोगेशन नहीं किया जा सकता, only for propagation method of seed. इसमें केवल प्रोपोगेशन या प्रवर्धन जो किया जाता है सीड द्वारा। अब वेजिटेटिव प्रोपोगेशन मतलब उसकी हम काट कर कोई नया डंठल या कोई उसमें कोई भी तना लाकर नहीं लगा सकते, क्योंकि वो पूरी क्रॉप जो होती है फाइबर्स की, मतलब आप सब देखेंगे पपीता के क्रॉप अगर सूखती थोड़ा पुराना पौधा हो जाए तो उसमें पूरा फाइबर्स या रेशे का ही पूरा पौधा बना होता है। तो ये हमारा जैसे लीची में एयर लेयरिंग द्वारा करते हैं, अंगूर में हार्डवुड कटिंग या कठोर काष्ठीकरण, इन सभी में प्रोपोगेशन किया जाता है। तो ये हमारे horticulture की सभी क्या थी ब्रांच है। तो हमने आप सबको ब्रांचों के बारे में पूरा अच्छे से बता दिया। अब हम देखते हैं important and scope of horticulture. ये काफ़ी महत्वपूर्ण जो पूछा जाता है। तो हमारे जितने भी Bsc Ag/Horti है, Bsc Horticulture या फॉरेस्ट्री के जो भी स्टूडेंट है, अगर वो फंडामेंटल ऑफ horticulture या horticulture पढ़ते हैं तो ये क्वेश्चन अवश्य पूछे जाते हैं, हर बार आप फाइनल सेमेस्टर में पूछे जाते हैं कि important and scope of horticulture, यानी horticulture का क्या महत्व है और उसका क्या स्कोप है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन समझ लीजिए, हंड्रेड परसेंट श्योर आता है। अगर आप सेमेस्टर का पेपर देने जा रहे हैं, horticulture आप सिलेबस में है तो जरूर ये क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो इसको हम देखते हैं as per Indian horticulture database, यानी इन भारतीय जो उद्यान विज्ञान उसके डाटाबेस, उसके आधार पर जो डाटा आती है, fruit crop covers on area seven point two one million hectare, यानी हमारे जितने भी horticulture क्रॉप्स आते हैं उसमें फ्रूट क्रॉप कितना कवर कर रहा है या कितना हमारे <clears throat> जितने भी हमारे एरिया आते हैं उसमें फ्रूट क्रॉप की कितनी खेती की जाती है, तो seven point two one million hectare cover किया है, seven point two million hectares and vegetable crops three point nine point three million hectares में कवर किया। तो हमारी जितनी भी horticulture की क्रॉप्स होती है उसमें हमारा उसमें हमारा horticulture फ्रूट क्रॉप्स कितना कवर किया है, तो एरिया के हिसाब से फ्रूट क्रॉप्स कितना कवर किया है तो seven point two one million hectares area cover किया, एंड वेजिटेबल क्रॉप्स कितना कवर किया है तो nine point three million hectares जो होते हैं ये सब कवर किए हैं। अब अकॉर्डिंगली मतलब अकॉर्डिंग मतलब अनुसार 88.97 मिलियन टन क्या होता है, 88.997, 88.97 मिलियन टन्स ऑफ फ्रूट यानी प्रोडक्शन होता है इन सभी का हमारा एनुअली प्रोडक्शन अठासी दशमलव सत्तानवे मिलियन टन फ्रूट्स एंड एक सौ बासठ दशमलव eight nine, one hundred sixty two point eight nine million tons of vegetable are produce in the country annually. यानी हमारे देश में जो होता है एनुअली मतलब वार्षिक रूप से जो फलों का उत्पादन कितना होता है और सब्जियों का उत्पादन कितना होता है। तो हमारे देश में जो एनुअली प्रोडक्शन होता है फ्रूट का अगर पूछा जाता है तो अठासी दशमलव सत्तानवे मिलियन टन एक वर्ष में फल का उत्पादन होता है। एंड वेजिटेबल प्रोडक्शन कितना होता है तो एक सौ बासठ दशमलव एट नाइन, एक सौ बासठ दशमलव आठ नौ मिलियन टन वेजिटेबल का उत्पादन होता है एनुअली मतलब वार्षिक रूप से। तो वार्षिक रूप से हमारे देश में कितना फल का उत्पादन होता है और कितना सब्जियों का उत्पादन होता है, तो ये हमने आप सबको बताया। अब आगे देखते हैं, India is the second largest producer of fruit and vegetable in the world after China. India is the second largest producer, Bharat को उत्पादन में द्वितीय स्थान है, प्रोड्यूसर मतलब उत्पादक या उत्पादन में द्वितीय स्थान, ऑफ फ्रूट मतलब फलों में, एंड वेजिटेबल मतलब सब्जियों में, इन द वर्ल्ड मतलब पूरे विश्व में, आफ्टर चाइना मतलब चाइना के बाद। भारत का फल तथा सब्जियों में विश्व में दूसरा स्थान है किसके? फल और सब्जियों के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान आफ्टर चाइना यानी चाइना। तो प्रथम स्थान फल और सब्जियों में विश्व में सबसे पहला किसका है? तो चीन का हो जाएगा। तो सबसे अधिक फ्रूट एंड वेजिटेबल प्रोडक्शन किस कंट्री में होता है? तो ध्यान रखना चाइना, और सेकंड नंबर पर किसका हो जाएगा? तो भारत। अब उसके आगे हम देखते हैं, it is the largest producer of mango, banana, sapota and pomegranate etc. यानी भारत में सबसे अधिक उत्पादन होता है, it is the largest producer मतलब सबसे अधिक उत्पादन होता है मैंगो मतलब आम का, बनाना यानी केला का, सपोटा जिसे चीकू बोला जाता है, पोमग्रेनेट यानी अनार का। तो इन सभी का भारत में सबसे अधिक उत्पादन होता है। The country rank first is the productivity of, यानी हमारे देश का उत्पादकता में प्रथम स्थान है। द कंट्री रैंक फर्स्ट यानी मतलब कंट्री मतलब देश का रैंक फर्स्ट मतलब प्रथम स्थान, इज द प्रोडक्टिविटी ऑफ मतलब उत्पादकता में प्रथम। अब प्रोडक्टिविटी क्या होता है ये आप सबको हम बता दे रहे हैं कि प्रति हेक्टेयर जो यील्ड या उपज हमें प्राप्त होता है उसे हम क्या बोलते हैं? प्रोडक्टिविटी या उत्पादकता बोला जाता है। पर हेक्टेयर जो हमें यील्ड या उपज प्राप्त होता है, अगर कोई भी फसल की हम खेती की है तो एक हेक्टेयर में जो उपज प्राप्त होता है उससे क्या बोला जाता है? Per hectare yield are found is known as productivity. यानी पर हेक्टेयर जो उपज प्राप्त होता है उसे हम क्या बोलते हैं? प्रोडक्टिविटी या उत्पादकता बोला जाता है। तो हमारे देश में उत्पादकता में प्रथम स्थान किसका है? तो ग्रेप्स अंगूर का, बनाना यानी केला का, कसावा जिसे बोला जाता है टोपाई का या कसावा बोला जाता है जिससे साबुदाना प्राप्त होता है, पी एंड पपाया। तो इन सभी के उत्पादकता में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है। अब आगे हम देखते हैं, द कंट्री स्टैंड मतलब हमारा जो देश, द कंट्री स्टैंड मतलब देश जो खड़ा हुआ second in production of The country stand second in production of brinjal. हमारा जो होता है विश्व में दूसरे स्थान पर खड़ा है, सेकंड मतलब स्टैंड मतलब खड़ा है सेकंड मतलब दूसरे स्थान पर अब प्रोडक्शन मतलब किन किन के उत्पादन में, अब सब्जी के बारे में बता रहे हैं, जैसे ब्रिंजल बैगन के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है, कैबेज के यानी कैबेज मतलब पत्ता गोभी के उत्पादन में भारत का विश्व, क्वालीफ्लावर फूल गोभी के उत्पादन में भारत का दूसरा, एंड ओनियन और प्याज के उत्पादन, इन सभी के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान। अगर क्रॉप वाइज पूछेगा तो इस, इस तरह हम बताएंगे। It hold third position of production, उसके बाद तीसरा स्थान किसका है, it holds third position of in production of potato, उत्पादन में तीसरा स्थान किसका किसका, पोटैटो का है, एंड टोमेटो का इनवर्ड। भारत का विश्व में सब्जियों में तीसरा स्थान किसका, तो पोटैटो एंड टोमेटो का सब्जी के उत्पादन में भारत का विश्व में तीसरा स्थान है। In spices, in spices the country is the largest producer, consumer and exporter, यहाँ पर कंज्यूमर भी रहेगा। इन स्पाइसेस मसालों में the country मतलब देश का is the largest मतलब सबसे अधिक प्रोड्यूसर मतलब उत्पादन होता है, कंज्यूमर मतलब उपभोग होता है, एंड एक्सपोर्टर मतलब निर्यात होता है। तो भारत जो होता है विश्व में मसालों का सबसे अधिक उत्पादन करता है और कंज्यूमर मतलब उपभोग करता है और उसका निर्यात करता है। तो ये ध्यान, इसलिए इंडिया को क्या बोला जाता है, home of spice, home of spice मतलब मसालों का घर बोला जाता है। तो ये ध्यान रखना, होम ऑफ स्पाइस, इंडिया को क्या कहा जाता है, होम ऑफ स्पाइस या मसालों का घर कहा जाता है। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। आप जरूर हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करिए कि ये सब लेक्चर आप सबको कैसा लग रहा है। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, धन्यवाद।